गाइस welcome और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Knowledge Factory में। I hope आप सभी अच्छे से होंगे। आज हम एक इंपॉर्टेंट नोटिस के बारे में बात करने वाले हैं। ये नोटिस जो है ये आंसर की के रिलेटेड आया है। आंसर की आई है JR.STATISTICAL ASSISTANT के लिए। ये पोस्ट जो थी ये कैडर वाइज थी, यानी कि कश्मीर के लिए भी थी और जम्मू के लिए भी थी। वैसे ही अगर नोटिफिकेशन नंबर की बात करें, notification number of four two thousand twenty का ये नोटिफिकेशन था। इसमें अगर आइटम नंबर की बात करें 107 और 113 था। एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था सेवन्थ ऑफ दिसंबर 2021 से लेके इलेवेंथ ऑफ दिसंबर 2021। और इसके लिए जो है आंसर की अवेलेबल हो गई है जेकेएसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट 13/12/2021 से, यानी कि 13 तारीख से आपको लिंक मिल जाएगा जेकेएसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि W W dot J K S S B nic dot in पे। तो यहाँ पे आपको होम पेज पे ये लिंक देखने को मिल जाएगा। वहाँ पे जाके आपको जो है ये सारी डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि candidate are requested to log in with their roll number. तो कैंडिडेट को अपना रोल नंबर फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, सिलेक्ट करनी है कि कौन सी डेट को उनका एग्ज़ाम हुआ था और टाइमिंग कौन सी थी उनके एग्ज़ाम के लिए, क्या उनका एग्ज़ाम सुबह हुआ था या फिर दोपहर वाली शिफ्ट में हुआ था, तो टाइमिंग भी आपको सिलेक्ट करनी है। वहाँ पे आपको आपकी रिस्पॉन्स शीट देखने को मिल जाएगी। जो भी आपने आंसर टिक किए होंगे सीबीटी के टाइम पे, तो वो आपको सभी दिख जाएँगे कौन से क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन आपने टिक किया है। तो ये एक आंसर की भी होगी और आपकी जो है रिस्पॉन्स शीट भी मानी जा सकती है। वहाँ से आप अपने क्वेश्चंस भी देख सकते हो। तो नेक्स्ट आपको जो है इसकी कुछ इंट्रोडक्शंस दे देते हैं, इंस्ट्रक्शंस जो कि आप यूज़ करोगे जब आप आंसर की को खोलोगे। तो अगर आपको देखना है कि उस क्वेश्चन का राइट अल्टरनेटिव कौन सा है, राइट ऑप्शन कौन सा था, राइट आंसर कौन सा था, तो उस क्वेश्चन के आगे ग्रीन हाईलाइटेड जो है ऑप्शन होगा वो उसका राइट आंसर होगा उस क्वेश्चन का। नेक्स्ट बात करें, enter question number against which objection to be raised in question number field. तो अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्शन है रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन के, कई बार होता है कि जो सीबीटी में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मिस्टेक हो जाती है उसको तैयार करने में, और उस क्वेश्चन में ही कोई लूप होल होता है, वो क्वेश्चन किसी तरह से गलत होता है, जहाँ जो उसके ऑप्शन दिए गए होते हैं, उसके अल्टरनेटिव दिए गए होते हैं, वो भी कुछ क्वेश्चंस में देखने को मिलता है कि वो रॉन्ग होते हैं। तो अगर आपको कोई भी ऐसा ऑब्जेक्शन है तो आप ऑब्जेक्शन फील्ड में उस क्वेश्चन का जो भी ऑब्जेक्शन आपको जो भी दिक्कत उसमें आ रही है वो वहाँ पे लिख सकते हो। और जो, जो भी आपको कंप्लेंट लिखनी है, जो भी अपना रिप्रेजेंटेशन लिखना है, वो सिर्फ इंग्लिश में ही लिया जाएगा। अगर आपको एक से ज़्यादा क्वेश्चन के लिए अगर कोई कंप्लेंट है, कोई कोई वो कंफ्यूजन है तो आपको जो है ऐड का बटन देखने को मिलेगा और ऐड के बटन को यूज़ करके आप एक और भी कंप्लेंट राइज कर सकते हो। एक कंप्लेंट एक क्वेश्चन के लिए होगी, वैसे ही नेक्स्ट अगर आपको दूसरे क्वेश्चन के लिए भी कुछ ऑब्जेक्शन फिल करना है तो आप ऐड ऑन का बटन यूज़ कर सकते हो, वहाँ पे नेक्स्ट कंप्लेंट भी डाल सकते हो। तो objection can be raised only against questions and their alternatives. तो JKSSB ने ये भी बात क्लियर कर दी है कि ऑब्जेक्शन सिर्फ सिर्फ क्वेश्चंस के लिए और उनके जो ऑप्शंस होते हैं, अल्टरनेटिव्स होते हैं, उनके लिए ही लिए जाएंगे। बाकी और अगर किसी का क्वेश्चन उन्होंने गलत ऑप्शन टिक किया है तो उसके लिए नहीं लिया जाएगा। अगर आपने गलती से गलती से भी या फिर ख़ुद से भी अगर गलत कोई ऑप्शन टिक कर लिया है, रॉन्ग टिक किया है, तो वो सही नहीं किया जाएगा। Objections once submit can be edited. तो जो भी ऑब्जेक्शंस आप डालोगे वेबसाइट पे जाके तो वो दोबारा जो है एडिट नहीं होंगे। तो जब भी आप कोई ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्शन डाल रहे हो तो उसको अच्छे से डालें, उसमें कोई भी मिस्टेक ना करें। Once submitted new objections can can not be added later. तो ऑब्जेक्शन सिर्फ एक बार ही लिए जाएंगे। जब आप एक बार सबमिट कर देते हो उसके बाद अगर आपको कोई भी नेक्स्ट ऑब्जेक्शन होता है वो नहीं लिया जाएगा। तो आपको एक ही बार में सभी ऑब्जेक्शंस जो भी होंगे वो आपको देने हैं। जो भी आपको दिक्कत होंगी उस क्वेश्चन में, जहां आपको कुछ लगता होगा कि ये क्वेश्चन रॉन्ग है, इसके अल्टरनेटिव्स रॉन्ग हैं, तो वो सिर्फ आपको एक ही बार चांस मिलेगा उसको ऑब्जेक्शन बॉक्स को फिल करने के लिए, अपनी कंप्लेंट देने के लिए। तो आई होप ये नोटिस आपको क्लियर हो गया होगा कि इस नोटिस में क्या बताया गया है। अगर ऐसी वीडियो आपको जाननी है और नॉलेजेबल वीडियोस देखनी है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो लाइक भी ज़रूर करिएगा वीडियो को।